Hey, what's up everybody? My name is Karan and guys, welcome back to my channel again. Guys, कुछ important बातें आपके साथ शेयर करने के लिए आया हूँ कि आ, सबसे पहले कुछ बातें हैं कि डेट्स में थोड़े बहुत चेंजेस जो COMEDK ने किए हैं तो सारी चीज़ों पे बात करूँगा और एक क्लिक जो दुनिया बदल दे उस पर भी बात करूँगा और कुछ और ऐसे ही टॉपिक्स हैं। तो वीडियो लास्ट तक देखना, दो तीन टॉपिक्स हैं आपके काम के टॉपिक्स हैं और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, तो एक बार देख लेना, थोड़ा सा आप लोगों को और आइडिया लग जाएगा कि आने वाले जो फर्दर राउंड्स है उसमें हम लोगों को किस तरीके से चीज़ें लेके चलनी है। सो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, let's get started. So guys, अगर सबसे पहले मैं बात करूं तो अब जो COMEDK अचानक से बहुत तेज़ी में हो गया था तो COMEDK की डेट थोड़ी सी डिले लेट हो चुकी है। अब COMEDK में last date of choice filling जो इन्होंने बताई है वो 12 noon of eighth of December, eighth of December की जो 12 तारीख तक आप अपनी चॉइस को फिल करके रख सकते हैं कि मैंने फ्रीज़ लिया है या अपग्रेड लिया है। तो ये वाली जो चॉइसेस फिल करने, करने का जो, करने का जो टाइम था वो 8 अक्टूबर हो गया है। पहले ये 5 था, अब 8 हो गया है। देखिए इसके पीछे सिंपल सी बात यह है कि अभी आर्किटेक्चर वालों का जो मॉक अलॉटमेंट है वो अलॉटमेंट अभी, अ, कल ही आया है, तो उसका प्रोसेस थोड़ा सा चल रहा होगा, तो इसलिए इन्होंने थोड़ा सा इसको आगे कर दिया है। पहली चीज़ ये हो गई। दूसरी चीज़ जिसकी मैं बात कर रहा था, एक क्लिक जो दुनिया बदल दे। तो गाइज़ यार बात है कुछ ऐसी कि हुआ क्या कि एक जो स्टूडेंट है उसको सीट मिली हुई थी आईआईटी बॉम्बे में और उसकी रैंक थी 270 और 18 साल की उम्र है, अब नाम है सिद्धांत बत्रा। तो इसको भाई को मिली थी सीट एडवांस में और भाई ने जो गलती भाई से हो गई वो ये हो गई कि उसने विड्रॉल वाले उस पर क्लिक कर दिया और विड्रॉल पे वो जाके उसकी सीट चली गई है और अब उसको सीट नहीं मिल पाएगी जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि अब क्योंकि उसकी सीट पर ऑलरेडी अलॉटमेंट हो चुका होगा और सिर्फ एक बच्चे के लिए इतने बड़े चेंजेस करना लगभग नामुमकिन जैसा है। तो सबक ये मिलता है कि जब भी अपन जब COMEDK का जो अपना भी चल रहा है जो राउंड, उसमें भी अपना जो हाथ है माउस से थोड़ा दूर ही रखें, पहले सारी चीज़ों को पढ़ लें, सारी चीज़ों को समझ लें, उसके बाद आपको अपग्रेड करना है, आपको कैंसिल करना है, जो भी आपको करना है उसके बाद ही आप वो सारी चीज़ें करें। क्योंकि एक बार अगर आपने डिसीजन ले लिया या एक बार आपने सीट विड्रॉ कर ली तो आप पूरी प्रोसेस से बाहर हो जाएंगे और फिर भैया नए साल पे ही फिर फीता कट पाएगा कॉलेज का, है ना। तो ये ध्यान रख लेना यार। इसके बाद एक चीज़ और जिसके बारे में आपको बताना चाह रहा था गाइस, सबने बहुत सारी नोटिफिकेशन देख ली है सारी की सारी, लेकिन एक काम की जो नोटिफिकेशन थी जो COMEDK ने बहुत पहले रिलीज़ की थी वो शायद हम लोग देखना भूल गए। नोटिफाइड ऑन सेप्ट सेवेंथ सितंबर 2020। अब ये जो नोटिफिकेशन जब सितंबर में आया था तो अभी काफ़ी डिले होने के कारण बच्चे इस नोटिस को कोई भी देख नहीं रहे। तो इसका नाम था क्विक गाइड, क्विक गाइड करके इसका नाम है, ऑनलाइन काउंसलिंग की क्विक गाइड करके एक 6 पन्नों का एक पीडीएफ है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो एक बार जाके इसे डाउनलोड करना और देख लेना ताकि आप लोगों को और भी चीज़ों का आइडिया लग जाए। अब देखिए मैं थोड़ा सा इसमें बता दूं कि इसमें क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्या लिखा हुआ है, note in case the candidate does not take any action on the seat allotted it will be considered as reject and withdraw and she और she will not be eligible for the further rounds.
The simple thing is written and simple thing is एकदम क्लियर तरीके से लिखा हुआ है कि भैया अगर आपने कोई भी डिसीजन नहीं लिया, आपको जो कॉलेज मिला है आपने उस पर कोई भी डिसीजन नहीं लिया। डिसीजन कौन से? Accept and freeze, accept and upgrade, reject and upgrade and reject and withdraw. ये डिसीजन अगर आपने नहीं लिए तो you will be kicked out from the counselling thing और उसके बाद आप काउंसलिंग के फर्दर राउंड्स में you could not participate. तो बहुत सिंपल सा बता दूं मैं आपको कि अगर आपको कोई सीट मिली है तो उस पर आपको डिसीजन लेना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं सोचना है कि मैं डिसीजन नहीं लूँगा तो अपने आप सेकेंड राउंड में चला जाऊँगा, नहीं, आप बाहर हो जाएंगे काउंसलिंग से। अब option decisions available in the round two and round three. अब राउंड टू में जिन बच्चों ने एक्सेप्ट एंड फ्रीज लिया है उनके पास राउंड टू में क्या है, उनके पास कोई राउंड टू का तो अब जाने का मतलब ही नहीं है। उन बच्चों के लिए क्या था, उन बच्चों के लिए भी अपडेट आ गई है। उन बच्चों को क्या करना है, आठ दिसंबर को साढ़े पाँच बजे से पहले, आठ दिसंबर तक साढ़े पाँच बजे से पहले कॉलेज में रिपोर्टिंग करनी है। Last date of reporting to allotted college only for accept and freeze candidates along with online printout of allotment letter and fee receipt. Fee receipt के साथ आप लोगों को अलॉटेड कॉलेज में जाकर रिपोर्ट करना है, अदरवाइज आपका वो भी चला जाएगा। तो गाइज ये दो चीज़ें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बार और कह देता हूँ भैया कि देखो जो भी कॉलेज मिला है उस पर रिजेक्ट, अपग्रेड और जो भी आपको ऑप्शन चुनना है वो चुनना पड़ेगा। दूसरा, आपको जो भी आपका जो कॉलेज मिला है, रिस्पेक्टिव कॉलेज जो आपको मिला है रिस्पेक्टिव, वो वहाँ पे जाकर आपको रिपोर्ट करना पड़ेगा, अन्यथा अदरवाइज वो कॉलेज चला जाएगा। ठीक है, ये दो चीज़ें हो गई। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब डिसीजन में जिन्होंने एक्सेप्ट एंड अपग्रेड का लिखा हुआ है, एक्सेप्ट एंड अपग्रेड, तो अब उनको राउंड टू में क्या दिखेगा, एक्सेप्ट एंड फ्रीज का ऑप्शन है, और या फिर वो, वो फिर से एक्सेप्ट एंड अपग्रेड कर सकते हैं। अब तो इसमें बहुत सारे बच्चों के सवाल ये हैं कि भैया अगर सेकेंड राउंड में भी एक्सेप्ट एंड अपग्रेड कर दिया और थर्ड राउंड में हम पहुंच गए तो उसके बाद हमारी क्या फ़ी रिफंड होगी, वो चीज़ भी इसमें नीचे मेंशन की है। Refund in case candidate surrender during surrender period mentioned in the COMEDK website. Facility to surrender is available only for round 1 and round 2 allotments only. सिर्फ और सिर्फ राउंड वन और राउंड टू के अलॉटमेंट के बाद ही बाद आप सरेंडर कर सकते हैं। राउंड थ्री में जाने के बाद आपके पास, तो यही मैं कह रहा था कि राउंड थ्री में अगर आप चले गए हैं और आपको कॉलेज मिल गया है तो आपकी फ़ीस आपको उसके बाद सेकेंड राउंड के जो अलॉट अलॉटेड टाइम है जो विड्रॉल का, उसके बाद अगर आप चाहेंगे कि आपकी सीट विड्रॉल हो जाए या आपके पैसे रिफंड हो जाएं तो वो नहीं होगा। Surrender surrender is available only for round one and round two allotment, साफ साफ लिखा हुआ है। तो मैं चाहूँगा आप सब लोग ये जाके एक लिंक पे जाओ नीचे, उस लिंक पे जाके सारी की सारी, इसको पाँच से छः पन्ने का है, आराम से आपका टाइम मिला है, संडे है आज, तो इसको एक बार देख लो, इसके बाद एक बार पढ़ लो। Otherwise one click can change your world. Thank you, bye bye.